Hello students, good evening to all of you. मैं एस बी जायसवाल आप सभी का इस रीजनिंग सेशन में हार्दिक स्वागत करता हूं। बच्चों, जो आज टॉपिक है हमारा वो है क्लॉक यानी घड़ी। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस टॉपिक से जो क्वेश्चन होते हैं तकरीबन मैथ्स और रीजनिंग दोनों में आ जाते हैं। वैसे तो ये रीजनिंग का पार्ट है, लेकिन कभी-कभी देखा गया है कि मैथ्स में भी इससे क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक है, तो एक ही क्वेश्चन आता है, बहुत ज़्यादा नहीं आता क्लॉक टॉपिक से। और जो इसके अलावा आप जो दूसरे एग्जाम भी दोगे, जैसे आप रेलवे का दे रहे हो, सी सेट का एग्जाम दे रहे हो, डी एस बी का हो रहा है जो दिल्ली सबऑर्डिनेट का होते हैं, या किसी पी सी एस में भी, उससे भी इससे रिलेटेड टॉपिक से क्वेश्चन आपको मिलेंगे। ठीक है, ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, पहले भी बताया था, एक बार फिर से रिपीट कर दूं। इसको आप लिंक को ज्वाइन करेंगे तो आपको इसमें पीडीएफ वगैरह और क्लासेस जो वीडियो होती हैं उसके लिंक मिल जाया करेंगे। ठीक है, अब क्लॉक में क्वेश्चन आते क्या हैं, ठीक है, तो देखिए क्लॉक में जो क्वेश्चन आपको मिलेगा वो होगा, एक तो टाइम आपको दिया रहेगा, ठीक है, और उसमें एग्जैक्ट एंगल आपसे पूछेगा। जैसे मान लिया मैंने एग्जांपल लिया साढ़े आठ बजे है, ठीक है, रात का हो या दिन का हो, एट थर्टी पे दोनों हैंड्स जो मिनट हैंड और आर हैंड है उनके बीच का अगर पूछा जाए कितने गैप होंगे, तो दो तरह गैप हो सकते हैं, एक मिनिमम वाली और दूसरा आउटसाइड यानी बाहर वाली यानी मैक्सिमम। तो न्यूनतम कोण और अधिकतम कोण दोनों में से कोई भी पूछता है, ज़्यादातर न्यूनतम ही पूछा जाता है। वो हो गया आपका ये क्वेश्चन। ठीक है, टाइम दिया रहेगा, कोई भी टाइम दे सकता है, जैसे साढ़े आठ बोला, हो सकता है आपको बोल दे नौ बजकर बीस मिनट हुए तब बताओ मिनिमम या मैक्सिमम एंगल कितने होंगे। ठीक है, तो उसको कैसे निकालेंगे हम लोग समझेंगे। फिर इसके बाद दूसरे टाइप का क्वेश्चन है कि एंगल पहले ही से आपको दे देगा, <clears throat> ठीक है, और उसमें एग्जैक्ट टाइम पूछेगा। जैसे अगर आपसे क्वेश्चन बोलूँ चार और पाँच के बीच ठीक कितने बजे दोनों जो सुइयाँ हैं मिनट हैंड और आर हैंड वो जीरो पे जीरो डिग्री बनाएंगी या एक सौ अस्सी डिग्री बनाएंगी, ठीक है, चार और पाँच के बीच में कितने बजे एग्जैक्ट टाइम बताना है आपको, अप्रॉक्स नहीं। तो जीरो डिग्री पूछ सकता है आपसे, है ना, वन एट्टी डिग्री पूछ सकता है, नाइन्टी डिग्री पूछ सकता है, या और भी दूसरा टाइप के एंगल, कभी-कभी तीन डिग्री चार डिग्री भी पूछते हैं। तो कैसे करेंगे ये हम लोग समझेंगे। फिर आता है घड़ी ख़राब चल रही है, वैसे तो हम सभी का वक्त ख़राब चल रहा है, लेकिन अगर घड़ी का वक्त ही ख़राब हो जाए तो या तो स्लो चलेगी या तो फास्ट चलेगी, करेक्ट। तो उसमें हमें करेक्ट करना है। करेक्ट करना मतलब कि घड़ी को सही करने के लिए ये नहीं पूछेगा, आपसे बोलेगा क्या कि घड़ी दस मिनट फास्ट चलती है या दस मिनट स्लो चलती है, तो उसको पहले से आगे या पीछे करके रखें, वो क्वेश्चन हम दिखाएंगे। तो घड़ी कितने समय पे राइट टाइम चलने लगेगी। अब भाई अब घड़ी ख़राब चल रही है तो उसको तो मैकेनिक ही ठीक करेगा, लेकिन हम लोग रीजनिंग में क्या करेंगे, एग्जैक्ट टाइम ठीक होने में कितना वक्त लगेगा ये चीज़ बताएंगे।
अब जैसे कहोगे सर ये घड़ी फास्ट है तो ठीक कैसे हो जाएगी, तो घड़ी फास्ट है, जैसे मान लिया मैं बोलूँ कि 24 घंटे में ये 10 मिनट फास्ट चलती है, करेक्ट, तो मैं पहले से घड़ी को ही 10 मिनट पीछे करता हूँ, तो जाहिर सी बात है कि अगला दिन वो उस टाइम पे राइट टाइम आ ही जाएगी। लेकिन 5 मिनट पीछे करें तो 24 घंटे बाद वो 5 मिनट आगे हो जाएगी, क्योंकि 24 घंटे में 10 मिनट चलती है। अब 4 बज रहे हैं घड़ी में, मैं उसको 3:55 कर दूँ तो 5 मिनट पीछे कर दिया ना। अब 24 घंटे में 10 मिनट फास्ट चलती है, तो जाहिर सी बात है अगले दिन उसी समय हम देखेंगे तो वो चार बजकर पाँच मिनट दिखाएगी। तो पूछेगा बीच में घड़ी कब सही समय पर आई होगी, है ना। तो ये एक दिन बाद, दो दिन बाद या एक सप्ताह के गैप पे भी पूछा जा सकता है इसमें क्वेश्चन, ठीक है। फिर इसके बाद आते हैं इमेज बेस्ड क्वेश्चन। <clears throat> कोई घड़ी में टाइम दिया हुआ रहेगा और उसमें आपसे पूछेगा जब इसके सामने दर्पण रखेंगे, मिरर इमेज और वाटर इमेज, दो केस, यानी आईना जब इसके सामने रखो, ठीक है, या लेफ्ट रखो या राइट रखो, तो क्या आईना में क्या लगेगा कि कितना बज रहा है, ठीक है। इसी तरह पानी में उसका प्रतिबिंब देखेंगे, जल प्रतिबिंब जिसे बोलते हैं वाटर इमेज, उसमें क्या लगेगा, है ना। कि अब ओरिजिनल घड़ी में तो ठीक है सवा चार हो रहे हैं, लेकिन अगर उसी को हम पानी में उसका प्रतिबिंब देखें तो उसमें क्या नज़र आएगा, कितना बज रहा है। बजेगा तो सवा चार ही, लेकिन इमेज में फ़र्क पड़ेगा। इसी तरह सामने आईना रखो तो आईना में क्या लगेगा कि कितना बज रहा है, तो वो हमें बताना होता है, ठीक है, ओके। तो ये चीज़ फिगर भी रहेगा बना हुआ और उसमें स्टेटमेंट में भी क्वेश्चन बना के लिख के दे सकता है, ओके। तो चलिए देखिए, सबसे पहले घड़ी के बारे में समझें, कितने कौन-कौन से सुइयाँ होती हैं, कौन-कौन से इसके डिग्री वाइज क्या-क्या इसमें होता है, वो हम लोग समझेंगे इसमें, ठीक है जी। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर घड़ी का इमेज बना हुआ है और इसे हम लोग यहाँ पर जो दोनों हैंड को एक साथ हमने रखा है यहाँ पर, ठीक है, और इसे क्या है 12 है, ये 1 होता है, 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, ये ऐसे रहता है टाइम लिखा हुआ, ठीक है। अब यहाँ घड़ी की सुई चलेगी टिक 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 करते हुए, ठीक है। तो यहाँ पर सेकंड हैंड का स्पीड लिखा हुआ है, मिनट हैंड का लिखा हुआ है, आर हैंड का लिखा हुआ है। सेकंड हैंड जो सबसे फास्ट चलती है वो होता है। तो अगर ये एक चक्कर लगा ले तो सबसे पहले तो आप ये बताओ हर टाइम के बीच में कितने डिग्री के गैप होते हैं, 12 से 1, 1 से 2 या इधर 11 से 12 के बीच में कितने डिग्री का गैप होता है। तो आप कहोगे एक राउंड में 360 होते हैं और ये कितने पार्ट में डिवाइड है, 12 पार्ट में। तो 360 यानी 360 डिग्री को 12 से डिवाइड करें, ठीक है, तो हर एक पार्ट कितना हो जाएगा, 30 30 डिग्री का, ठीक है। 30 डिग्री में ये सब जो हैं वो आपको बटे रहेंगे, ठीक है, तो ये ऐसे, तो चूँकि कैसे निकाला, तो ये 12 से डिवाइड करके, क्योंकि 360 डिग्री का राउंड होता है ना, तो 12 से डिवाइड करोगे तो ये आपका 30 डिग्री आ जाएगा। क्लियर। अब हमें सबका स्पीड कैसे निकालेंगे, तो देखिए सेकंड हैंड जब एक चक्कर लगाएगी तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग, सेकंड हैंड एक चक्कर लगाए तो एक मिनट का टाइम पास हो गया, एक मिनट का मतलब 60 सेकंड, ठीक है, और राउंड घुमा मतलब 360 डिग्री, तो वही यहाँ लिखा हुआ है, एक मिनट में वो 360 डिग्री चली तो एक सेकंड में कितना, तो भाई एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं, तो हम बोल सकते हैं 60 सेकंड में 360, तो एक सेकंड में कैसे निकालेंगे 6 डिग्री, तो 360 में 60 से डिवाइड कर दिया, ठीक है, तो ये 6 डिग्री यहाँ पर है। क्लियर हो गया। तो हर एक सेकंड में 6-6 डिग्री आगे बढ़ती है। ओके, फिर इसके बाद मिनट हैंड, मिनट की सुई ये कैसे चलती है भाई, तो देखो हमने अभी देखो एक साथ 12 पे रखा है दोनों सुई को, उसको हम ऐसे समझाते हैं, जब मिनट हैंड 12 से चलकर एक पे आएगी, ठीक है, ये गैप कितना हुआ, कितना डिग्री आगे बढ़ी, तो बोलेंगे 30 डिग्री, क्योंकि हर 30 डिग्री पे होती है। तो मिनट हैंड 12 से एक पे आ रही है, समझ रहे हैं, तो 12 से एक पे आने का मतलब 5 मिनट का टाइम पास हुआ, 5 मिनट आगे बढ़ा, मिनट हैंड तो 5 मिनट बोलेंगे, सेकंड हैंड 12 से एक पे आया तो उसको बोलेंगे 5 सेकंड, ठीक है, तो मिनट हैंड 12 से एक पे आया तो 5 मिनट, तो ये 5 मिनट में 30 डिग्री चलती है, वही मैंने यहाँ लिखा है कि 5 मिनट में 30 डिग्री आगे बढ़ती है, तो एक मिनट में 5 से डिवाइड कर दो 30 में, 6 डिग्री आएगा। ये हर एक मिनट में 6-6 डिग्री चलती है और ये हर एक सेकंड में 6-6 डिग्री चलती है, ठीक है, यानी ये एक मिनट में 360 डिग्री, तो ये एक मिनट में 6 डिग्री, है ना। ओके, कितने गुने का फर्क हो गया, तो लगभग 60 गुने का। ओके, अब आते हैं आर हैंड पे, घंटे की सुई, उसका क्या होता है भाई, तो देखो घंटे की सुई 12 पे है और वो एक पे आ जाए तो 12 से एक घंटे की सुई कितने घंटे टाइम पास हुए, एक घंटे, ठीक है। अब एक घंटे में 30 डिग्री, ठीक है, गैप तो वही है, एक घंटे का मतलब 60 मिनट, तो वही लिखा है एक घंटे बराबर 60 मिनट, यानी 60 मिनट में 30 डिग्री, तो एक मिनट में कितना, तीस बटा साठ, तीस बटा साठ का मतलब हो गया आधा डिग्री, है ना, इसको कट करेंगे एक बटा दो आएगा, तो आधा डिग्री को पॉइंट फाइव भी लिख सकते हैं, तो ये आप ऐसे लिख सकते हैं इसमें। तो हर एक मिनट में आधा आधा डिग्री ये चलती है, ठीक है, बात समझ में आ गई। हर एक मिनट में कितना चलती है, तो आधा आधा डिग्री ये चलेगी आपको। हर एक मिनट में छः डिग्री, हर एक मिनट में आधा डिग्री। तो अगर जैसे ही 12 बजे दोनों सुइयां एक साथ हैं जीरो डिग्री पे, अब जैसे ही बारह बजकर एक मिनट हुआ <clears throat> तो मिनट की हैंड छः डिग्री और ये आधा डिग्री, मतलब गैप फिर कितना रह जाएगा, साढ़े पाँच डिग्री का, बोल सकते हैं ना, ठीक है। इसी तरह रेशियो में भी अब बोल सकते हैं, अगर मैं रेशियो निकालूं मिनट हैंड यानी मिनट की सुई और hour hand in one minute, ठीक है, एक मिनट में दोनों का अनुपात कितना होगा? तो देखिए एक मिनट में मिनट हैंड जो है, मतलब एम और एच मैं ऐसे रेशियो से लिख देता हूँ, एम फॉर मिनट हो गया, एच फॉर आवर्स हो गया, ठीक है। तो इसमें एक मिनट में छः डिग्री, ठीक है जी, और वो एक मिनट में आधा डिग्री, ठीक है, ये अनुपात हुआ। इसको अगर हम आगे सॉल्व करें तो ये अनुपात कितना बनेगा, ट्वेल्व इस टू वन, यानी हम बोल सकते हैं कि घंटे की सुई जैसे एक डिग्री आगे बढ़ी तो मिनट की सुई बारह डिग्री आगे चलेगी। अब जैसे बारह पे दोनों सुइयां जीरो डिग्री पे हैं, दोनों साथ में है ना, तो जैसे ही बारह बजकर, मैं बोलूँ कि बारह बजकर एक मिनट हुआ, ठीक है, तो बारह बजकर एक मिनट हुआ तो छः डिग्री चलेगी मिनट की सुई, और घंटे की सुई आधा डिग्री, तो गैप साढ़े पाँच का हुआ। अब मैं दो मिनट बोलूँ तो दो मिनट के हिसाब से आ जाएगा ऐसे, है ना। तो ट्वेल्व इस टू वन का ही रेशियो होता है, यानी मिनट की सुई का स्पीड जो होता है घंटे की सुई के मुकाबले बारह गुना तेज होता है। तो यहाँ पर ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि अगर मिनट की सुई भैया, या मैं बोलूँ कि घंटे की सुई दस डिग्री आगे चल रही है तो मिनट की सुई क्या होगा, तो दस का बारह गुना एक सौ बीस डिग्री आगे बढ़ेगी, है ना। अगर ये तीस डिग्री आगे बढ़े तो तीस का फिर बारह गुना करना पड़ेगा, तीन सौ साठ डिग्री होगा ना। खुद खुद सोचो कि घंटे की सुई बारह से एक पे आएगी तो एक घंटे का टाइम हुआ, यानी तीस डिग्री आगे बढ़ी तो मिनट की सुई एक राउंड मार लेगी ना, यानी तीन सौ साठ डिग्री चलेगी ना, तो बारह गुना तेज हुआ ना तीस से, तीस डिग्री का बारह गुना तीन सौ साठ डिग्री हुआ कि नहीं, ठीक है। इसी तरह अगर बोले कि <clears throat> आवर हैंड जो है वो नब्बे डिग्री आगे बढ़ी तो उसका हम बारह गुना कर देंगे तो हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर एक मिनट छोड़ो, मैं चेंज करता हूँ, मिनट हैंड अगर दिया रहे, ठीक है, नब्बे डिग्री, तो फिर आर हैंड कितने डिग्री आगे बढ़ी, ये अगर उल्टा पूछे, समझ रहे, आर हैंड नब्बे डिग्री चलेगा तो मिनट हैंड तो नब्बे का बारह गुना कर देंगे, लेकिन अगर मिनट हैंड नब्बे डिग्री चलेगा तो फिर आर हैंड निकालना हो तो क्या करेंगे, बारह से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ सीधे आप ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, साढ़े सात डिग्री आंसर आ जाएगा, है ना। तो इस तरह से हम लोग साढ़े सात डिग्री यहाँ पर निकाल लेंगे। ये आपका सेवन पॉइंट फाइव है, ठीक है जी, साढ़े सात डिग्री आंसर आ जाएगा। ओके, तो ये सब जो हमने डिस्कस किया आपको, ये सब आपका स्पीड पे निकाला हमने कि क्या स्पीड होता है इनके चलने का, है ना। तो ये इसके हिसाब से तीनों का हैंड हमने आपको बता दिया। तो हमने रेशियो सिर्फ लिखा है मिनट हैंड आर हैंड का। अगर हम सेकंड हैंड भी जोड़ लें, मान लिया मैं एस लिख लूँ, फिर मिनट लिखूं, एस फॉर समझ जाना सेकेंड हैंड, मिनट हैंड, फिर एच फॉर आर हैंड। तो ये क्या होगा भाई, एक मिनट के हिसाब से ही निकालेंगे, ठीक है। तो एक मिनट में ये 360 डिग्री, ये कितना चलेगा भाई, 6 डिग्री, और ये एक बटा दो डिग्री, ठीक है। अब इसको हम लोग सॉल्व करें तो ये 720, 12 और 1, ये अनुपात होगा, ठीक है। तो आर एंड के मुकाबले मिनट हैंड 12 गुना और सेकंड हैंड 720 गुना हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह यहाँ पर इनके 60 गुना होंगे मिनट हैंड और सेकंड हैंड के बीच में। तो ये सब कभी कभी यूज होता है, क्वेश्चन पूछते हैं इस, इसमें, तो कितना डिग्री चलेगी। ऐसे पुलिस वाले एग्जाम में ज़्यादातर पूछे जाते हैं कि भाई देखा गया है कि सेकंड हैंड जो है वो 720 डिग्री चली, तो बताओ उस हिसाब से मिनट हैंड कितना डिग्री आगे चलेगी, आर हैंड कितना डिग्री आगे पड़ेगी, या सेकंड हैंड 360 चली तो कितना होगा, ऐसे केस में पूछा जाता है, तो निकाल लेंगे आराम से, ठीक है। अब ये 360 में, ये 720 में एक है तो 360 में आधा ही हुआ ना, ओके। अब 720 के ही या 360 के मल्टीपल में जितना भी पूछेगा वो सबका वही मल्टीपल होगा। इसका दुगना करेंगे तो इसका भी दुगना, इसका भी दुगना, तीन गुना तो इसका भी तीन गुना, इसका भी तीन गुना करके निकाल लेगा आंसर, कोई भी रहेगा तो पूछा जाएगा तो, ठीक है, ओके। चलिए आगे बढ़ें। अब आगे क्या है, तो यहाँ हमने पहला जो टाइप को बताया था आपको कि टाइम अगर दिया रहेगा तो फिर आप एग्जैक्ट एंगल कैसे निकालेंगे, अगर टाइम यहाँ पर दिया रहे तो। तो देखो इसमें आपको find angle between the two hands of a clock of ten minute parts ten M, मतलब दस बजकर दस मिनट हुआ, तो दस बजकर दस मिनट <coughs> पे दोनों हैंड के बीच का कोण। तो देखिए <clears throat> दस बजकर दस मिनट कैसे बजेंगे, तो ये होंगे यहाँ पर, ठीक है, बड़ी सुई और छोटी सुई होगी यहाँ, ये दस होता है ना लिखा हुआ, यहाँ ग्यारह होता है, यहाँ बारह होते हैं, यहाँ एक होते हैं, यहाँ दो होते हैं, तो दस बजकर दस मिनट ऐसा ही नज़र आता है ना। तो आपसे अगर ये वाला पूछे या ये वाला पूछे, दोनों में से कोई भी वैल्यू हो सकता है। आप इसमें बोलेंगे क्या मिनिमम, और ये क्या होगा मैक्सिमम, ठीक है। तो मिनिमम डिग्री का कितना फासला होगा, मैक्सिमम कितना होगा। तो मिनिमम आप कैसे निकाल सकते हो, तो देखो बड़ी सुई आप जान रहे हो दो पे है, छोटी सुई को ठीक दस पे मान लो, तो दस पे अगर मान लेंगे तो इधर तीस डिग्री है, ये भी तीस डिग्री है, ये भी तीस डिग्री है, ये भी तीस डिग्री है, कितना हुआ एक सौ बीस डिग्री। तो एक सौ बीस डिग्री आंसर नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि छोटी सुई ठीक दस पे थोड़ी ना होगी। दस पे छोटी सुई कब होती है, जब बड़ी सुई मिनट की सुई बारह पे हो, तभी तो घंटे की सुई दस पे होगी ना। लेकिन ये बारह से दो पे आई, यानी दस मिनट आगे बढ़ा, तो ये भी तो दस मिनट के हिसाब से आगे बढ़ेगी। तो घंटे की सुई का स्पीड क्या होता है, एक मिनट में आधा डिग्री, तो दस मिनट में दस का आधा पाँच डिग्री। इसका मतलब ये हुआ <clears throat> कि घंटे की सुई ठीक यहाँ पर होगी तो ये कितना डिग्री चली, है ना, तो ये चलेगी कितना, तो मैंने भी बोला कि 10 मिनट टाइम पास हुए तो 10 का आधा 5 डिग्री, तो 120 डिग्री में 5 डिग्री कम जाएगा, ठीक है, तो 115 डिग्री आंसर आएगा, ठीक है ना। सेकंड ऑप्शन इसके आंसर होंगे। बात समझ में आ गई? ठीक 10 पे इसको माने तो 120 डिग्री होता है यहाँ तक, लेकिन ये 10 पे तो होगी नहीं, समझ रहे हैं आप लोग, ये 10 पे तो होगी नहीं, 10 से थोड़ा सा आगे बढ़ेगी, कितना आगे बढ़ेगी, तो एक मिनट में आधा डिग्री, तो दस बजकर दस मिनट हुआ है तो 10 मिनट में 10 का आधा 5 डिग्री आगे बढ़ेगी, यानी 120 में 5 कम जाएगा तो 115 होगा, ठीक। तो हर क्वेश्चन तो हम इस तरह से नहीं कर सकते, तो इसका एक फॉर्मूला होता है, उस फॉर्मूले पे आप नोट कर लीजिए, उससे आप वहाँ पर बनाएंगे। तो फॉर्मूला क्या होता है, जब भी थीटा का मान, थीटा का मतलब क्या हुआ भाई, ये हो गया एंगल, थीटा का मतलब क्या हुआ, एंगल, ठीक है। तो ये होता है थर्टी एच माइनस ग्यारह बटा दो एम, एच फॉर क्या हो गया आवर्स, और एम फॉर क्या हो गया मिनट, ठीक है। तो ये फॉर्मूले से आप बना सकते हैं। अब आपको क्या टाइम दिया है, दस बजकर दस मिनट, तो ये क्या होता है एच, ये क्या होता है एम। अब यहाँ तो सेम है, अलग-अलग भी होते हैं ना, दस बजकर पाँच मिनट दे सकता था, दस बजकर बीस मिनट दे सकता था। तो उस कंडीशन में एच के जगह पर दस और यहाँ एम के जगह पर दस होगा, जो भी वैल्यू रहेगा वही पुट करेंगे, ठीक है। अब इसे सॉल्व करो तो thirty into ten minus eleven by two into ten, solve कीजिए, कितना आया थ्री हंड्रेड इधर हो गया, इधर आया फिफ्टी फाइव, जब सॉल्व करेंगे तो दो सौ पैंतालीस डिग्री आएगा। ये जो है मैक्सिमम पार्ट है, इसका मतलब जो है इधर हमने जो बनाया निकाला था ये एक सौ पंद्रह डिग्री इधर है और बैक साइड का जो है वो है हमारा दो सौ पैंतालीस डिग्री। अब ऑप्शन में दो सौ पैंतालीस तो है नहीं, तो अब आप यहाँ तक अगर निकाल लेते हैं इस फॉर्मूले से मैक्सिमम और मिनिमम दोनों में से कोई भी आ सकता है, ठीक है। तो दो सौ पैंतालीस आ गया, तो अब आप तीन सौ साठ में दो सौ पैंतालीस डिग्री घटा लेंगे तो एक सौ पंद्रह डिग्री आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलेंगे मिनिमम आया है ये, ठीक है जी, न्यूनतम डिग्री है ये, और दो सौ पैंतालीस डिग्री क्या है, अधिकतम डिग्री है, ठीक है ना। क्लियर हो गया बात, ठीक है। तो इस फॉर्मूले से मिनिमम मैक्सिमम दोनों में से कोई भी आ सकता है, कोई भी पूछा जा सकता है, ठीक है। और क्वेश्चन का लैंग्वेज यही रहेगा, बस ये आपको फॉर्मूला यहाँ पर याद रखनी पड़ेगी। थीटा क्या है, एंगल है, थर्टी एच माइनस ग्यारह बटा दो एम। बहुत से केस में क्या होता है, कभी सॉल्व करने पर इधर की वैल्यू कम हो गई, इधर की वैल्यू ज़्यादा हो गई, तो माइनस में भी आंसर आता है, तो माइनस को इग्नोर कर दीजिएगा, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। बस ये ध्यान रखना है, तीन सौ साठ डिग्री को अगर दो हिस्से में बांटे तो एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी होगा बराबर हिस्से में, तो एक वैल्यू अगर एक सौ अस्सी से कम है तो दूसरी वैल्यू एक सौ अस्सी से ऊपर जाएगी, अगर दूसरी कम हो जाए तो पहली ऊपर चली जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर एक सौ पंद्रह है, एक सौ अस्सी से कम है तो ये मिनिमम, और जो है, और दूसरा पार्ट देखो 180 से ऊपर चला गया तो मैक्सिमम, तो जो भी वैल्यू 180 से नीचे है वो थीटा जो है मिनिमम होगा, और 180 से ऊपर वैल्यू आ गया तो मैक्सिमम होगा। यहाँ पर दोनों ही में से कोई भी दिया जा सकता है। अगर दोनों ही ऑप्शन में हो, जैसे यहाँ पर लिखा है 115 भी दे दिया, नन ऑफ this के जगह लिख दिया 245 डिग्री, तो फिर यहाँ पर आपको बोल देगा बीच का जो कोण पूछेगा ना यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको एंगल ना लिखकर मैक्सिमम एंगल या मिनिमम एंगल दे देगा। तो मैक्सिमम देगा तो 245 लेना है, मिनिमम देगा तो 115 लेना है। ठीक है, यही है इसमें कहानी और कुछ नहीं है। ओके, आगे चलें। <clears throat> अब नेक्स्ट देखो, शाम सात बजकर अड़तीस मिनट की घड़ी दोनों हैंड के बीच कितना डिग्री का फासला होगा। ठीक है, तो शाम सात बजकर अड़तीस मिनट, अब अड़तीस मिनट में पैंतीस ये होता है, है ना, यहाँ पर क्या होता है, ये आपके छः हो गए तो इधर सात होंगे, इधर आठ होंगे, तो मिनट हैंड जो है एक यहाँ होगा, होगा ना, और आर हैंड भी थोड़ा सा यहीं पर होगा, समझो ऐसे। यही गैप आपसे पूछा है सात बजकर अड़तीस मिनट का। ठीक है जी, तो उस कंडीशन में कितना आंसर आना चाहिए। अब ऑप्शन क्या है भाई, एक डिग्री, डेढ़ डिग्री, ढाई डिग्री, है ना, तो ये गैप ही लग रहा है ऐसा, तो उस जो फॉर्मूला बताया उससे आपका हो जाएगा। ठीक है, तो कैसे बनेगा, तो देखो यहाँ पर थीटा बराबर थर्टी एच लिखा था, एच के जगह पर आप क्या लिखेंगे, तो देखिए यहाँ पर सात अड़तीस है ना, ये हमारा एच है और ये हमारा एम है। ठीक है, तो यहाँ थर्टी एच था, सेवन रखेंगे, minus eleven upon two, M के जगह यहाँ पर क्या लिखेंगे, थर्टी एट। सॉल्व कीजिए, इधर उन्नीस आया, इधर कितना आया भाई दो सौ दस डिग्री। ठीक है, इधर उन्नीस और ग्यारह को गुना करो तो एक सौ नब्बे और उन्नीस, ठीक है, दो सौ नौ डिग्री, तो ये आ जाएगा कितना, एक डिग्री। ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन, यानी यहाँ पर जो है फासला एक डिग्री का है, बिल्कुल एकदम पास होते हैं। ठीक है ना, ठीक है, तो ये सात बजकर अड़तीस में दिया है, कोई भी दे सकता है। सात बजकर सात बजकर पैंतीस मिनट देता तो पैंतीस लिखते हैं, यहाँ पर पॉइंट में आता, या फ्रैक्शन में देता, ऑप्शन उस हिसाब से सही पॉइंट में दिया तो पॉइंट में निकाल लेंगे। ठीक है, चलिए इसके बाद देखिए क्या लिखा है, चार बजकर पंद्रह मिनट की घड़ी के दोनों सुई के बीच का कोण निकालिए। जब चार बजकर पंद्रह मिनट होगा तो पंद्रह कब बजते हैं भाई, तीन पे। यहाँ पर क्या होगी, बड़ी सुई है ना, ये तीन होता है ना, ये चार होता है, ये पाँच होता है, तो यहाँ पर छोटी सुई इधर होगी। ठीक है, अब यही गैप आपसे पूछा है, चार बजकर पंद्रह मिनट मिनिमम का ही, क्योंकि सारे ऑप्शन जो हैं वो मिनिमम वाले हैं, है ना। तो कैसे निकालेंगे, बस वही फॉर्मूला का यूज करो। तो फॉर्मूला क्या है हमारा, थीटा की वैल्यू निकालेंगे तो थर्टी एच, एच क्या होगा चार, आर से ना, फिर ग्यारह बटा दो एम, एम क्या होगा पंद्रह, ठीक है। तो ये हो गया एक सौ बीस और फिर यहाँ पर आप सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ पैंसठ बटा दो। आगे आप पॉइंट में चाहो तो जा सकते हो क्योंकि पॉइंट में ही दिया हुआ है यहाँ पर, तो एक सौ पैंसठ यहाँ होगा eighty two point five degree, ठीक है। तो अब इनका डिफरेंस कितना आएगा भाई, तो घटाइए पॉइंट फाइव तो यहाँ पर होंगे ही होंगे, है ना। तो जीरो यहाँ पर हो जाएंगे नाइन टू सेवन और फिर यहाँ हो जाएगा three, thirty seven point five degree. Option भी क्लोज दिया है, ठीक है। तो thirty seven point five degree ये जा कर के आंसर आएगा, साढ़े सैंतीस डिग्री, ठीक है जी। तो ये गैप ही आपसे पूछा है यहाँ पर कि कितना होगा। आप चाहे तो देखो थोड़ा सा और मान लीजिए फॉर्मूला भूल गए, दिमाग से निकल गया, ये फॉर्मूला नहीं याद हो रहा है, ठीक है, तो बेसिक तरीके से भी आप कर सकते हैं। चार पंद्रह है तो पंद्रह पे यहाँ रख लो और फिर आप क्या करो कि चार पे मान लो कि ये होगी यहाँ पर, चार पे इसको ऐसे रख लेंगे, ये चार और ये पंद्रह, ये बताओ गैप तीस डिग्री है कि नहीं, ठीक है। अब क्या होगा कि भाई ये जब चार बजकर पंद्रह मिनट होगा, देखिए छोटी सुई यानी घंटे की सुई चार पे तभी होगी जब मिनट हैंड जो है, एक बार मैं फिर से एक बार फिगर बनाता हूँ, देखिए मैं स्टार्टिंग से बनाता हूँ, ठीक है, आप समझिए ऐसे। चार बजे यहाँ बारह पे सुई होगी और एक यहाँ पर होगी, ये चार और तीन पे, यही होता है ना, ठीक चार बजे, ठीक है। मिनट की सुई घूमते हुए यहाँ पर आएगी, ठीक है। तो इसको मैं कलर चेंज करके समझा देता हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर बताया ना कि ये ग्रीन कलर मान लो कि यहाँ पर आया, तो जाहिर सी बात है कि ये भी थोड़ा सा आगे बढ़ेगी, है ना। तो अब यहाँ से यहाँ तक का गैप हमें पता है तीस डिग्री है, बस ये वाले गैप निकाल लें तो तीस में जोड़ देंगे। तो कैसे निकालोगे, तो ये एक मिनट में घंटे की सुई आधा डिग्री चलती है, एक मिनट में घंटे की सुई आधा डिग्री चलती है, तो यहाँ से यहाँ पंद्रह मिनट हुआ ना, तो पंद्रह मिनट में ये कितना चलेगी, तो पंद्रह का आधा साढ़े सात डिग्री, तो साढ़े सात डिग्री यहाँ पर जोड़ दिया जाएगा। तो साढ़े सात डिग्री जोड़ेंगे तो तीस और साढ़े सात डिग्री मिल करके साढ़े सैंतीस डिग्री हो गया ना, है ना। ऐसे भी यहाँ पर निकाला जा सकता है, ठीक है। ये बेसिक तरीके से भूल गए फॉर्मूला ये वाली, तो आप ऐसे भी कर सकते हो। लेकिन अगर बीच का कोई दे देगा, सात बजकर बाईस दे दे, या चार बजकर आठ मिनट दे दे तो थोड़ा दिक्कत होती है कि भाई बीच में तो कैसे ले, इसलिए फॉर्मूला यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा सही रहता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। देखिए यहाँ पर हमने प्रैक्टिस के लिए आपको रखा है, यहाँ पर आप फॉर्मूले से अपने हिसाब से प्रैक्टिस कर लेना वीडियो पॉज करके, लेकिन इसमें कुछ खास बात भी है। क्या जो मैंने टाइम दिया है उसमें कुछ खास बात भी है। ठीक है, तो इसमें देखिए खास बात क्या है, इसमें खास बात क्या है देखिए, पहला जो टाइम लिखा है आपका छः बजकर तीस मिनट है, तो क्या छः का पाँच गुना ये है, है ना। इसमें भी देखिए तीन का पाँच गुना है, एक का पाँच गुना है और इसका पाँच गुना आठ पचे चालीस है। ठीक है, इसमें देखिए क्या ये दो का छः गुना है, ये भी छः गुना है, चार छक चौबीस। ठीक है, फिर इसमें देखिए ये कितना गुना है भाई, चार गुना, चार गुना, चार गुना, चार गुना, है ना। इसमें क्या हो रहा था, पाँच गुना, इसमें छः गुना है, इसमें चार गुना है। जो फॉर्मूला मैंने लिखाया है आपको उससे तो ये बन ही जाएगा, ठीक है, उससे साढ़े बन जाएंगे, बट इसमें कुछ स्पेशल ट्रिक भी है जो यहाँ पर मैंने ऊपर लिखा है। ठीक है, स्पेशल ट्रिक क्या है यहाँ पर, तो देखिए जो भी आप बनाओगे इसमें फॉर्मूला से बनाओगे चाहे स्पेशल ट्रिक से बनाओगे तब भी हमेशा वही आंसर आएगा। जब भी पाँच गुना या छः गुना रहे, सिर्फ इन दोनों के बारे में बात कर रहा हूँ, चार गुना वाले के बारे में नहीं, मैं बात कर रहा हूँ सिर्फ पाँच गुना छः गुना रहे, तो यहाँ पर मिनट हैंड जो लिखा है ना तीस, उसका आधा आंसर आएगा पंद्रह डिग्री। यहाँ पंद्रह है तो इसका होगा साढ़े सात डिग्री। ठीक है, ये पाँच है तो इसका आंसर आएगा ढाई, यहाँ चालीस है तो इसका आंसर होगा बीस डिग्री। ठीक है, एक सेकंड में आंसर हो जाएगा ये, मात्र एक सेकंड में। ठीक है, इसी तरह दो और बारह के बीच है, छः गुना है तो बारह का आधा छः डिग्री, अठारह का आधा नौ डिग्री, चौबीस का आधा बारह डिग्री और बयालीस का आधा इक्कीस डिग्री। ठीक है, तो याद रखिएगा, मैं इसको फॉर्मूला बना के यहाँ पर लिख दूँ तो मैं इस साइड लिख देता हूँ, ये इन दोनों के लिए एप्लीकेबल होगा। क्या होगा भाई, अगर मिनट हैंड आवर हैंड का पाँच गुना है या छः गुना है, क्या लिखा मैंने, M for minute hand, minute hand five H मतलब आर का पाँच गुना, जैसे आवर हैंड छः है उसका पाँच गुना है पाँच, और या तो फिर आवर हैंड के जो भी है उसके छः गुना हो, ये अगर कंडीशन हो, ठीक है, ये लिखा मैंने इफ, यदि ये हो तो थीटा का मान कितना आएगा, तो जो मिनट हैंड है उसका आधा, ठीक है, थीटा का मान क्या आएगा, मिनट का हाफ। साफ नहीं दिख रहा है उधर तो मैं इधर नीचे लिख देता हूं इसको फिर से, लो इधर लिख दिया। देन जो थीटा आएगा, थीटा का मतलब क्या हुआ, एंगल, वो क्या होगा, मिनट हैंड का हाफ, ये। ठीक है, तो फॉर्मूले से भी बनाएंगे तब भी वही होगा, फॉर्मूला से आप चेक कर लीजिएगा, मैं चेक करके दिखाऊंगा नहीं, आप खुद चेक करना। अब आते हैं इस वाले में, ये कितना है, चार गुना है, तो इसका अलग है कहानी। ठीक है, तो इसका चार गुना है तो कैसे करेंगे, जैसे मान लिया पाँच बजकर बीस है तो आप यहाँ फॉर्मूले से प्रूव करोगे तो कैसे निकलेगा भाई, थर्टी एच फाइव करोगे माइनस ग्यारह बटा दो, एम का हो गया ट्वेंटी। अब सॉल्व कीजिए, इधर कितना आया दस, इधर हो गया कितना डेढ़ सौ, इधर आ गया कितना एक सौ दस, कितना आया भाई चालीस, चालीस डिग्री बोलेंगे ना, यहाँ पर थीटा के मान जो है ये वाली है। अब चालीस बताओ क्या है, बीस से रिलेशन निकालो तो क्या बीस का डबल है ये, ठीक है, तो बीस का डबल है। तो इसी तरह यहाँ पर जो मिनट है ना, इधर मैंने हाफ किया था ना पाँच गुना छः गुना में, लेकिन चार गुना में डबल होगा, तो यहाँ अट्ठाईस है तो अट्ठाईस का डबल छप्पन डिग्री, बीस है यहाँ पर तो बीस का चालीस डिग्री, देखिए वहाँ पर दिखाया भी था, सोलह है तो सोलह का बत्तीस डिग्री, और चालीस है तो चालीस का अस्सी डिग्री, ऐसे आएगा जब चार गुने हो तब। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं फॉर्मूला बना क्या, if minute hand is equal to four H then theta is equal to two M, ये होगा, मतलब मिनट हैंड का डबल। ठीक है, वहाँ एम बाई टू था, यहाँ पर टू एम था होगा। ठीक है, तो ये था एंगल वाले कि टाइम अगर दिया हुआ है और दोनों हैंड के बीच में अगर एंगल पूछे, ठीक है, कितने डिग्री का कोण बनेगा पूछेगा, तो इस वाले में ये टोटका लगाएंगे, ये स्पेशल ट्रिक, और इसके पिछले वाले में फॉर्मूला से वो हो जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों ग्रुप में शेयर करें। ये क्लॉक का पार्ट वन था, ठीक है। अब नेक्स्ट वीडियो जो आएगा वो क्लॉक का पार्ट टू होगा, जिसमें हम लोग करेंगे किससे, तो उसमें पहले से ही एंगल दिया रहेगा, जीरो डिग्री है ना, नब्बे डिग्री, एक सौ अस्सी डिग्री, साठ डिग्री, चालीस डिग्री, जो भी रहे डिग्री, उसको हम लोग कैसे निकालेंगे एग्जैक्ट टाइम, वो अगले वीडियो में करेंगे। ठीक है, तब तक के लिए आप इजाज़त दीजिए, आपका दिन शुभ हो। Thank you very much.